नमौस्कार दोस्तों स्वागत है आपका दिनिवी लॉंचर के इस यूटिब बंच पर दोस्तों क्या विहार के मुख्यमंति नितीज कुमार को राजनितिक तोर पर अपने लोगों नहीं घ्रने की प्लानिंग कर लिए और बिहार में नितिश कुमार की राज्ञिति को परखने के के लिए नितिश कुमार को कभी कोई न कोई पेज फशा दिया जाता है कभी कहा जाता है लोगसभा के चोड़ दीजिए महाराश्च के साथ करा ली जिएगा और जब आगे लोग सभा चुनाव संपन होता है तो फिर एक विदान सभा सीट का नोटिफिकेशन निकाल दिया जाता है जबकि पांच सीटे खाली हुई है चुनाव आयोग को भी पता था कि चार लोग सांसर चुने गया है और वो चारो के दौर में जो चुनाव आयोग काम कर रहा है उसकी यह इस तरह से काम करने की प्रक्रिया है बात रुपाली विदान सभा चुनाव की हो रही है पूर्णिया का रुपाली इलाका जहां से जनता दल उनाइटेट के टिकट पर बीमा भारती पिसली बार जीती थी वह पांच में चली गई और बिनान सभा सीट से इस्तिफा देना पड़ गया चुडाओ लड़ी बुरी तरह हारी और अब उस रुपाली सीट पर उप्चुनाव होना है रुपाली सीट को आप देखेंगे उसके बारे में जानने की कोसिस करेंगे अती पिछड़ा बहुल सीट है और पिछड़ा पहुल सीट पर सामाने वर्क के मद्दाता डिसाइडर की भूमिका में निनायक की भूमिका में होते हैं खेल किस तरह से और क्यों है कि यह जानना जरूरी है क्यों यहाँ खेल की गुंजाइश बनी हुई है जनता अधल उनाइटेड और भार्ती जनता पार्ट में से ना तो दिल्ली में मोधी को और नहीं पटना में नितिश कुमार को दोनों जगा किसी को अपने बूते बहुमत हासिल नहीं है दोनों को एक दूसरे की जहुरत है सायोगी दल की जहुरत है लेकिन चिराग मॉडल पिसली बार का याद होगा सब को याद होगा कि जिस चि कि सीटे कम हुई जेडियू के लोगों ने खुल कर आरोग भी लगाए और उसके बाद अंतता संबंध भी तूटे ललन सिंग ने तो प्रेस कांफरेंस कर बहुत सारी बाते कही थी लेकिन अब रुपाउली के वाई के लिए जब जदियू ने कलाधर मंडल को मिरवार बना दिया पहली बात तो भी उप्चुनाओं के लिए नितीस कुवार चाहते नहीं थे वह चाहते थे कि विधानसवाई भी सरजित हो जाए और महाराष्ट के साथ चुनाओ हो जाए अब उन्हें 13 जुलाई की निकलवा दे कहा जाता है कि इस चुनाओ आयोग को जो इंडिया गटमंदन के लोग आरोप लगाते हैं यह चुनाओ आयोग कथित रूप से सत्तापक्ष के सारे पर काम करता है अगर नियक सही होती तो एक बार नहीं पांचों निकलता दो दिन इंतिजार कर लेते कि विध जो एक सीट पर चुनाओ है जो जेडियू की जीती होई सीट थी चिराग मॉडल के बावजूद जीती होई सीट थी क्या उस सीट पर जनता दलिउनाइटिड को अपने लोगों से ही खत्रा है और क्या उस सीट के नतीजे को आज जो माहौल बना हुआ है कि जनता अगर चुनाव हारती है तो यह माहौल बनाने की कोशिस हो सकती है कि नुप पॉली का बाई एलेक्षन तो हार गई अब यह किस मूझ से बिरांसमा चुनाव कराने की बात करती है किस मूझ से ज्यादा सीटे चाहिए किस मुझ से गठवंदन में बड़ा भाई जेडियू खु जो इस सीट पर जो महा गठवंदन था जो आज का इंडिया गठवंदन है राजत कॉंग्रेस का गठवंदन वामपंथियों का गठवंदन उस गठवंदन से सीट सीट को दिगए भारतिय कमनिस्पार्टी को और सीपी आई से इस सीट पर चुनाव लड़े थे विकास मंदल को फिर से काइंडेट डिक्लियर कर दिया और रास्टी जंता दल इस उहापो में है कि यहां चुनाव लड़े यांदा अगर भीमा भारती को या उनके पती अधेस मंदल को चुनाव लड़ाया जाता है तो एक बात करीब करीबता है कि कहीं न कहीं जंता दल उनाइट ने गट बंदन धर्म और इंडिया गट बंदन के गट बंदन धर्म का पालन करते हुए स्टीपी आई के के कैंडिडेट को जो पिछली बार बैयानी से यार वोट लाकर हा रहे थे उनहीं का समर्थन कर दिया तब जनता दर उनाइटिट की दुस्वारिया और बढ़नी है और इन सब से आगे जाकर देखिए तो उस इलाके में प्रभाव साली नेता है लोग जनसक्ती पार्टी में थे संकर सिंग अब आज की तारीख में कोई चिराग मॉडल रुपॉली में तो हो नहीं सकता को कि नरंद मोधी सरकार का ऑक्सीजन नितीश कुमार के 12 सांसदों औ किसी सहयोगी दल के साथ चिराग मॉडल यसी गुंजाइस तो फिराल दिखती नहीं है तो जब वो हालात नहीं है तो स्वाभाविक है कि संकर सिंग को चुनाव लड़ने के लिए लोग जनसक्ती पार्टी एंडिये में रहते हुए चिराग पासवान एंडिये में रहते लिहाजा संकर सिंग निर्दलिये चुनाव लड़ने का एलान किया है लोग जनसक्ती पार्टी से लोजपास इस्तिफा भी दे दिया है अब उसके बारे में कई तरह की खबरें है कि क्या वो लोग जनसक्ती पार्टी के नेत्रितु के साथ किसी सहमती से दिया गया और उसके बाद नितीज कुमार बीच में विधान सभा भंग कर दें तो पांच-दस दिन या एक वहिने का विधायक बनने के लिए कोई पार्टी छोड़ करके और उस तरह की विधायक बनने की मंसा पालकर उप चुनाओं में उत्रेगा नहीं तो एक सवाल यह उठ रहा है कि आखिर संकर सिंग ने इस तीफा देकर चुनाओ लड़ने का जो फैसला किया है उसके पीछे कहीं कोई राजनितिक ताकत तो नहीं है कई सारे सवाल है पपू यादो का मुकाबला करने के लिए भीमा भागती गई थी और कहा जा रहा है कि वहां भी एक निर्दलिये को चुनाओ जिता कर पपू यादो वाला खेल हो सकता है पूर्णिया लोग सभा में ही रुपॉली विधान सभा है नतीजह कुछ भी हो जनतादल उनाइटेड जीत गई तो यह तैमानिये कि जंतादल उनाइटेड ने लोगसा चुनाओं में जो की बार्गेशनिंग विधान सभाजन में जो चाहे चार महींने बाद हो िहां इसijn दौर में बिहार मेस सबसे विधरीवार नतीजह को देखे तो बैतरीन प्रदसन इस लोग सभा चुनाव में किया है उससे साफ जाहिर होता है कि रुपावली के बाई एलेक्षन में अगर मामला गढ़ बढ़ाया तो नितीश कुमार की बारगेनिंग पावर घटी या घटाने की कोशी से सुरू हो जाएंगी और अगर मामला नितीश क कुमार कह रहे हैं वो करना ही पड़ेगा अने था बिहार की राजनीती में कोई गुंजाइस नहीं है नितीश कुमार कैसे पड़े थे विदान सभा कर नतीजा और चिराग मॉडल सभी जानते हैं कम जोर पड़े थे लेकिन एंडिये के अंदर उनको कम जोर करने की कवायत क को हवा कम मिली जब कमान लिया गया कि नहीं चिराग मॉडल के बाद वाकई नितीश कुमार और जेडियू उनकी पार्टी करीब करीब खत्म सी हो चली है तो मुझाफ़त पुझले का कुढ़नी विदान सभाव चुनाओ था जनतादल उनाइटेड लड़ी और जनतादल उ सभा चुनाओं में जेडियू चड़ी हुई जेडियू की भूमिका बड़ी देख रही है तो रुपावली के एलेक्षन में सबसे पहले बीजेपी के कैडर पर नजर रखने की जवरत होगी कि बीजेपी के कैडर कहीं कोई नया चिराग मॉडल तो नहीं खेल रहे हैं उसक की के ऊपर यह तै होगा कि क्या अब भी एंडिये के अंदर गटबंदन धर्ब निभाने की कोई मानसिक्ता बची है या अब भी दिल्ली में भी वैसाकियों पर सरकार बनने के भावजूद पुरानी आदते बरकरार है कि गटबंदन सयोगियों को कैसे डिच किया जाए उनके राहितिक कद को घटाया जाए और अंदता उनको राहितिक रूप से खत्म कर दिया जाए यह एलेक्षन बाइए लेक्षन बहुत बड़ा इसका लिटमस टेस्ट होने जा रहा है और इसी लिटमस टेस्ट में नितीज कुवार की परिच्छा होनी है कि क्या जिस ट्रैप में उन्हें फसाने की कोशिस हुई राजनितिक ग्रूप से फसाने की कोशिसे 2020 से सुरू हुई बिदान सभा चुनाओं से क्या उस ट्रैप से जंता दल उनाइटेड बाहर निकल चुकी है कई सारे सवाल है बिहार में मत भोलिए कि जंता दल उनाइटेड का सबसे बड़ा स्ट्रॉंग होल्ड नालंदा के बाहर यदि देखने की कोशिस करें तो वही कोशिस सिवांचल क इलाका है जा अब भी एक भी सीट जेडी उन लोग सभा में नहीं जीती तीन सीटों पर लड़ी तीनों सीटों के अंतर गए तो तो उस इलाके में क्या जंता दल उनाइटेड कमजोर है यह मैसेज दिलाने की कोशिस तो कोई नहीं करेगा राष्टिय जंता दल की स्थिती यह है कि अगर नितीश कुमार रुपाहली सीट जीत करके आते हैं तो राष्टिय जंता दल नितीश कुमार के किसी भी सर्थ के साथ भवविस में समझोते का द्वार खोल देगा और अगर नितीश कुमार की जंता दल उनाइटेड सर्थों के लिए के साथ भविष में किसी संभाविन गडबंदन का रास्ता तलासने की कोशिस में बराबरी किस्तिती में मेज पर बैठने के लिए आने की तैयारी करेंगी यहीं है नितिश कुमार की पार्टी के लिए रुपावली उप्चुनाव का महत्त तो देखते जाए यह रुपावली में क्या होता है जेडियू ने नॉमिनेशन फाइल कर दिया है जेडियू कैंडिडेट ने सीपी आई वाले फाइल करने वाले हैं और आस्ती जंता दल अब तक कैंडिडेट बनाए या गटबंदन धर्म के तहप सीपी आई को ही समर्थन दे या अपना हो जाता कुछ कहा नहीं जा सकता आज के लिए इतना ही नमस्कार